आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi guys, so let us solve the given problem. क्या दिया है? The frictional force between two surface surfaces is independent of. काफ़ी basic प्रॉब्लम है और कंसेप्ट क्या है इस क्वेश्चन के पीछे ये देखते हैं हम कि यार ये बोला है कि जब भी दो सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं कि सपोज करो कि ये एक बॉडी है और ये एक दूसरी बॉडी है, मैंने बोला कि यार बॉडी ये टू है और ये बॉडी वन है। अगर ये दो बॉडी एक दूसरे के कांटेक्ट में आएँगे तो जैसे ही कांटेक्ट में आएँगे तो इनकी कांटेक्ट में आने की वजह से एक कांटेक्ट फोर्स काम करेगा और वो कांटेक्ट फोर्स का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा या कांटेक्ट फोर्स का वह कंपोनेंट जो अलोंग द सरफेस लगता है डेट इज़ द फ्रिक्शन, और कांटेक्ट फोर्स का जो परपेंडिकुलर टू कांटेक्ट सरफेस लगता है डेट इज़ द नॉर्मल। तो फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है? जो अलोंग द सरफेस लगता है अपोजिट टू रिलेटिव वेलोसिटी, और नॉर्मल फोर्स जो परपेंडिकुलर टू सरफेस लगता है। और अगर हम मैथमेटिकली फ्रिक्शन फोर्स को डिफाइन करना चाहें विद द फार्मूला, तो फ्रिक्शन फोर्स का वैसे तो कोई फार्मूला नहीं होता, this is depend upon the situation कि स्टैटिक कंडीशन में है बॉडी या बॉडी काइनेटिक कंडीशन में है। तो लेकिन फिर भी अगर बॉडी काइनेटिक कंडीशन में है तो एक फोर्स से है जो हम इसको फार्मूले से रिप्रेजेंट करते हैं कि भाई frictional force equal to mu into N. अब बात आती है कि म्यू क्या होता है। म्यू को बोलते हैं coefficient, coefficient of friction. Coefficient of friction क्या बताता है हमें? कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ये बताता है कि जो दो बॉडी एक दूसरे के कांटेक्ट में हैं उनके सरफेस का नेचर कैसा है, नेचर ऑफ द सरफेस। तो ये क्या बताता है? नेचर ऑफ द सरफेसेज कैसा है जो दो बॉडी एक दूसरे के कांटेक्ट में आने वाली हैं। तो यहाँ से फ्रिक्शन फोर्स का जो फार्मूला हुआ, म्यू क्या बता रहा है? नेचर ऑफ द सरफेस। और दूसरी बात यन क्या है? यन होता है नॉर्मल फोर्स। अगर यन नॉर्मल फोर्स है तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई नॉर्मल फोर्स अगर बॉडी गिवन सिचुएशन ये हॉरिजॉन्टल है तो नॉर्मल फोर्स कभी एम जी के बराबर होगा, कभी इंक्लाइंड प्लेन में रखी है तो भाई नॉर्मल फोर्स हो सकता है कि कुछ और हो, एम जी कॉस थीटा हो। This is also depending upon the situation. लेकिन एक बात फिक्स है कि भाई नॉर्मल फोर्स जो भी हमारा होगा that is the function of mass of the body. ये बॉडी पे मास पे डिपेंड करेगा। तो बॉडी का मास क्या होता है, अगर हम ध्यान से देखें यार कि बॉडी का मास क्या होता है और थोड़ा सा अंदर डीपली जा रहे हैं हम, तो हम कहें बॉडी का मास डिफाइंड होता है यार volume into density, volume into density. और वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम होता है भाई एरिया इंटू थिकनेस। इसका मतलब हम ये भी बोल सकते हैं कि यार बॉडी का जो मास है वो एरिया और थिकनेस पे डिपेंड करता है। तो जो नॉर्मल फोर्स है वो कहीं ना कहीं डिपेंड करता है कि बॉडी का एरिया कितना है, बॉडी का साइज कितना है। That is also depend upon the size of the body, that is also depend upon the size of the body. तो अभी तक देखने वाली बात क्या है कि हमारा जो फ्रिक्शन फोर्स है, हमारा जो फ्रिक्शन फोर्स है जो कि सरफेस के बीच में लगने वाला है, that is depend upon the mass of the body, that is the mass से पता चला कि भाई साइज ऑफ द बॉडी, तो साइज ऑफ द बॉडी भी हो गया, that is also depend upon the nature of the surface. इसका मतलब ये नेचर ऑफ द सरफेसेस पे भी डिपेंड करता है। तो और that is also proportional to directly mass of the body, तो मास ऑफ द बॉडी पे भी डिपेंड करता है। लेकिन वो इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि जो दो बॉडी कांटेक्ट में है उनका कांटेक्ट का सरफेस एरिया कितना है। एरिया ऑफ कांटेक्ट इस बात पे, क्योंकि सुनने में ये थोड़ा फनी लगता है, but frictional force is independent होता है, ये इस बात पे नहीं डिपेंड करता है कि यार एरिया ऑफ कांटेक्ट कितना है, that is independent of area of contact, क्योंकि ये फार्मूले में कहीं भी एरिया ऑफ कांटेक्ट का जिक्र नहीं हुआ है। साइज ऑफ बॉडी की वजह से बॉडी का एरिया आएगा, बट एरिया ऑफ कांटेक्ट कितना है उस बात पे डिपेंड नहीं करता। तो अगर हम ऑप्शन देते हैं नेचर ऑफ द सरफेस, ये तो होगा, एरिया ऑफ कांटेक्ट होगा नहीं होगा। तो यहाँ से ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है कि भाई friction force between two surface is independent of area of contact, mass of the body होगा। तो option C is right one, area of contact पे डिपेंड।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।